दोस्तों, आज का वीडियो बहुत खास होने वाला है क्योंकि हम बात करने वाले हैं एक ऐसी हेल्थ समस्या पर जिसे पूरी दुनिया के अंदर बहुत बड़ी समस्या माना जाता है और बहुत सारे लोग इससे पीड़ित होते हैं। क्या वो वास्तव में पीड़ित होते हैं या उन्हें लगता है कि उनको ये health issue है? दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ Constipation की, यानी कब्ज़ की, एक ऐसी बीमारी जिसके बारे में बहुत सारे मिथ हैं। और दोस्तों, ये एक बीमारी भी नहीं है, ये एक कंडीशन है, ये एक मेडिकल कंडीशन है, ये एक सिम्टम है, यानी एक लक्षण है जो अन्य बीमारियों के फलस्वरूप हो सकता है या हमें वहम भी हो सकता है। जी हाँ, मैं सही कह रहा हूँ, हमें वहम भी हो सकता है। बहुत सारे लोग कब्ज से पीड़ित होते ही नहीं, उन्हें लगता है कि उन्हें Constipation है। आज के वीडियो में रियल में जानेंगे कि वाकई Constipation एक बीमारी है या एक लक्षण है या लोगों का वहम है। तो बने रहिए मेरे साथ पूरे वीडियो में। हाँ, एक बात और, इस वीडियो के अंदर हम वो मेजर चार कारण भी जानेंगे जिनकी वजह से Constipation होती है। हम पांच उपाय भी जानेंगे प्रिवेंशन के जिनसे आप अपनी Constipation दूर कर सकते हैं। और हम जानेंगे एक घरेलू नुस्खा भी जो बहुत शानदार है, आदत नहीं डालता, नेचुरल है, आयुर्वेदिक है, आप अपने घर में बना सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो छोड़ के कहीं मत जाइएगा और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल दबा दें ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। तो दोस्तों, आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले जानते हैं कब्ज होती क्या है, इसकी परिभाषा क्या है। दोस्तों, जब इंटेस्टाइनल मूवमेंट कम हो जाती है, जब बोवल की फ्रिक्वेंसी कम हो जाती है, जब हमें स्टूल नियमित नहीं हो पाता, तो इसे Constipation की श्रेणी में रखा जाता है। डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से यदि कोई व्यक्ति एक हफ्ते में तीन बार मोशन पास करता है, स्टूल पास करता है, तो वो कब्ज की कैटेगरी में नहीं आता। दोस्तों, भारत के अंदर ये मानना है कि हमारा पेट हर रोज़ साफ होना चाहिए, तभी हम स्वास्थ्य के अधिकारी हो सकते हैं। लेकिन डब्ल्यू एच ओ कहता है कि हफ्ते में तीन बार भी आप स्टूल पास करते हैं तो आपको कब्ज नहीं है। दोस्तों, अब बात करते हैं Constipation के कारणों की। मुख्य रूप से Constipation के कारणों की बात करें तो इन्हें चार हिस्सों में बांटा जा सकता है।
सबसे पहला डाइट। दोस्तों, हमारी आंतों को काम करने के लिए खूब सारे फाइबर की ज़रूरत होती है, क्योंकि हमारी आंत 30 से 32 फुट लंबी होती है, जो मुंह से शुरू होकर एनस तक जाती है। पहले पाचन मुंह में शुरू होता है, टाइलिन ग्रंथि से एंजाइम्स निकलते हैं, उसके बाद ईसोफेगस है, फिर पेट है, पेट में हाइड्रोक्लोरिक एसिड बनता है जिसे जठराग्नि कहते हैं, उसके बाद लीवर से एंजाइम बनते हैं, लीवर के साथ में छोटी आंत होती है जिसे स्मॉल इंटेस्टाइन कहते हैं। स्मॉल इंटेस्टाइन के भी तीन भाग होते हैं, फिर बड़ी आंत होती है जिसे लार्ज इंटेस्टाइन कहते हैं, उसके साथ में अपेंडिक्स लगी होती है, उसके बाद रेक्टम आता है, सिग्मोइड कोलन होता है, ट्रांसवर्स कोलन होता है और उसके बाद आता है अनस। तो ये इतनी लंबी जो हमारी आंत होती है उसमें से भोजन जब पास होता है वो धीरे धीरे जो काम की चीज़ें होती हैं उन्हें अलग करता जाता है और जो बेकार की चीज़ें होती हैं जिसे मल कहते हैं उसको अलग करता जाता है। तो दोस्तों, यदि भोजन के अंदर किसी वजह से फाइबर कम हो जाए तब हमारी इंटेस्टाइनल मूवमेंट कम हो जाती है और हमें Constipation हो जाती है। दूसरा, पानी का एक बहुत बड़ा रोल होता है। पानी हमारे स्टूल को सॉफ्ट करता है, तो पानी कम हो जाए तब भी हमें Constipation हो जाती है। दूसरा कारण है सेडेंट्री लाइफस्टाइल। दोस्तों, आजकल लोग फिजिकल मेहनत नहीं करते, एक्सरसाइज नहीं करते, सैर नहीं करते, योगा नहीं करते। तीन दिन पहले ही लैंसेट मैगजीन के अंदर एक रिसर्च पब्लिश हुई है जिसमें भारत के अंदर सैंतालीस परसेंट लोगों को आलसी करार दिया गया है, यानी वो लोग 20 मिनट भी डेली फिजिकल एक्टिविटी नहीं करते। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार एक हफ्ते में 150 मिनट की एक्सरसाइज या सैर आवश्यक होती है ताकि आपका शरीर स्वस्थ रह सके। दोस्तों, यदि इससे कम मूवमेंट बॉडी की हो तो हमारा शरीर बीमार हो सकता है। Constipation भी इसी का एक परिणाम है। यदि हमारे शरीर के अंदर इंटेस्टाइनल मूवमेंट सही नहीं होंगी, हम फिजिकल एक्टिव नहीं होंगे, हम आलस में रहेंगे तो हमें Constipation हो जाएगी। तीसरा कारण है मेडिकेशन। दोस्तों, बहुत सारी दवाइयाँ ऐसी होती हैं जो Constipation कर सकती हैं। उसके अंदर अफीम से बनने वाली चीज़ें, ओपोइड्स, ऐसी कुछ दवाइयाँ हैं जो Constipation कर सकती हैं। इसके अलावा एंटी डिप्रेसेंट्स और आयरन सप्लीमेंट भी Constipation कर सकते हैं। और चौथा है मेडिकल कंडीशन। दोस्तों, यदि कोई व्यक्ति हाइपोथायरॉयडिज्म का शिकार है तब उसे Constipation हो सकती है, डायबिटीज़ में भी Constipation हो सकती है, आईबीएस के अंदर भी Constipation हो सकती है, शरीर के अंदर कुछ ऐसे और भी डिसऑर्डर होते हैं जिनकी वजह से Constipation हो सकती है। यानी चार कारण हैं हमारी डाइट, सेडेंटरी लाइफस्टाइल, मेडिकेशन और मेडिकल कंडीशंस। दोस्तों, बात करते हैं लक्षणों की यानी Symptoms की। सबसे पहला सिम्टम, यदि आप एक हफ्ते में तीन बार से कम स्टूल पास करते हैं तो वो Constipation की श्रेणी में आता है। दूसरा, यदि आपको स्टूल पास करते हुए पेन होता है, Straining होती है, तब ये Constipation की श्रेणी में आता है। तीसरा, किसी किस्म का ब्लड आता है या Straining होती है तब ये Constipation की श्रेणी में आता है। चौथा, यदि आपको पेट में दर्द होता है और डिस्कम्फर्ट फील होता है तो ये Constipation की श्रेणी में आता है। और पांचवा, यदि आपको ब्लोटिंग होती है, आपको पेट में गैस बनती है, पेट फूला होता है, तो ये Constipation की श्रेणी में आता है। तो दोस्तों, ये पांच मुख्य लक्षण होते हैं Constipation के। निदान यानी डायग्नोसिस, पता कैसे लगे कि आपको Constipation है? दोस्तों, यदि आपको ये लगता है कि आपको ऊपर वाले सारे सिम्टम हैं तो उनका डायग्नोज आप कैसे कर पाएंगे? दोस्तों, जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर आपको कुछ टेस्ट एडवाइस कर सकता है, जिसके अंदर ब्लड टेस्ट होते हैं जिसमें एलएफटी वगैरह जांच की जाती है। उसके अलावा कोलोनोस्कोपी आपका डॉक्टर करवा सकता है, एंडोस्कोपी करा सकता है या फिर एक्सरे एडवाइस कर सकता है, जिससे पता लग सके कि किस कारण से आपको Constipation है। दोस्तों, अब सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, आपकी कब्ज़ दूर कैसे हो, आपको कब्ज़ हो ही ना, उसके लिए बचाव आप कैसे करें। पांच चीज़ें हैं, यदि ये पांच आप काम कर लेंगे तो आपको जीवन भर कभी कब्ज़ नहीं होगी, क्योंकि कब्ज़ एक बीमारी नहीं है, ये सिर्फ एक कंडीशन और सिम्टम है। तो आप इसको इन बातों का ध्यान रख के दूर कर सकते हैं। नंबर एक, फाइबर। खूब सारा फाइबर आपको खाना है, क्योंकि हमने देखा है फाइबर यदि शरीर में कम जाता है तो इंटेस्टाइनल मूवमेंट कम होने की वजह से Constipation हो जाती है। नंबर दो, पानी। पानी का बहुत बड़ा रोल होता है Constipation को दूर करने में, क्योंकि बड़ी आंतों के अंदर पानी एब्जॉर्ब होता है। यदि हम पानी का सेवन कम करते हैं तो स्टूल सूख जाता है, ड्राई हो जाता है और जिससे हमें कब्ज हो जाती है। यदि हम पानी प्रॉपर मात्रा में लेंगे तो आपको कभी भी कब्ज नहीं होगी। और नंबर तीन, एक्सरसाइज। दोस्तों, इंटेस्टाइनल मूवमेंट को दुरुस्त रखने के लिए, ठीक रखने के लिए फिजिकल मूवमेंट बहुत ज़रूरी है। सेडेंटरी लाइफ स्टाइल वाले लोगों को हमेशा Constipation का सामना करना पड़ता है। तो यदि आप कम से कम 30 मिनट की एक्सरसाइज हफ्ते में 5 दिन करेंगे, आपका बोवल सिस्टम ठीक रहेगा, आपका इंटेस्टाइन ठीक से काम करेगा, इंटेस्टाइनल मूवमेंट ठीक रहेंगी और आपको कभी कब्ज का शिकार नहीं होना पड़ेगा। दोस्तों, नंबर चार, कोमोड। आजकल जो वेस्टर्न कोमोड हैं वो भी एक कारण है Constipation का। हमारे भारत के अंदर पहले हम मल त्याग के लिए मलासन का इस्तेमाल करते थे, जो कोमोड इस्तेमाल करते थे वो घुटनों के बल, घुटनों को मोड़ कर बैठते थे, तो उससे ऑटोमेटिकली इंटेस्टाइन पे प्रेशर आता था। सिग्मोइड कोलोन, इंटेस्टाइन और रेक्टम पर प्रेशर आने की वजह से स्टूल आसानी से पास हो जाता था। लेकिन जब से वेस्टर्न कोमोड आए हैं ये समस्या बढ़ती जा रही है। तो यदि आपको घुटनों की दिक्कत नहीं है, आप आराम से घुटने मोड़कर बैठ सकते हैं। इंडियन टॉयलेट और इंडियन कोमोड ज़्यादा बेहतर हैं। और नंबर पाँच, दोस्तों, आज के समय में हमने सबसे गंदी आदत डाल ली है अपने टॉयलेट के अंदर भी फ़ोन को ले जाने की। जब आप मल त्याग के वक्त भी फ़ोन का इस्तेमाल करते हैं तो आपके दिमाग के अंदर वो मैसेज बन ही नहीं पाता जो स्टूल को पास करने के लिए आवश्यक होता है। फ़ोन आपको डिस्ट्रैक्ट कर देता है और ये एक बहुत बड़ा कारण बनता जा रहा है युवा पीढ़ी में Constipation का। यदि आप चाहते हैं कि आपको Constipation ना हो, कब्ज़ ना हो, तो फ़ोन ले जाने की गलती कभी भी अपने टॉयलेट में मत करिए। तो दोस्तों, ये थे पांच वो तरीके जिनको अपनाकर आप अपनी Constipation को ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, ये सारे काम करने के बाद भी अगर आपको Constipation रहती है तो एक फॉर्मूला मैं आपके लिए लेके आया हूँ जो बहुत शानदार है, जो आपको हैबिट फॉर्मिंग नहीं करता, जो आपको घर पर ही इस्तेमाल करना है। ये एक माइल्ड लग्जेटिव है, इसकी आदत नहीं डलती। इसे आप घर पे बना के अपनी Constipation को दूर करने के लिए नियमित इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप कॉपी पेन लेकर नोट कर लें या वीडियो को दोबारा बाद में देखकर नोट कर लेना। तो इसमें आपको आठ चीज़ें लेनी है। सौंफ, सनाए और इसबगोल की भूसी 20-20 ग्राम, आंवला, छोटी हरड़ और मुलट्ठी 10-10 ग्राम और गुलाब के फूल और मिश्री 5-5 ग्राम। इन सभी को इकट्ठा करके पीस लेना है, पाउडर बना लेना है और रात को सोते हुए एक से दो चम्मच दूध के साथ या पानी के साथ सेवन करना है। दोस्तों, इसके नियमित इस्तेमाल से आपकी Constipation दूर हो जाएगी, क्योंकि इसके अंदर नेचुरल फाइबर है, नेचुरल लग्जेटिव है। इसके अंदर सनाए, सौंफ, गुलाब के फूल, इसबगोल, मुलट्ठी, आंवला, छोटी हरड़, ये सारी की सारी चीज़ें बल्क फॉर्मेशन का काम करती हैं और आपके स्टूल को सॉफ्ट बनाती हैं, बल्कि बनाती हैं, जिससे आपकी Constipation दूर होती है। और दोस्तों, किसी वजह से आप इसे घर में बनाने में असमर्थ हैं, नहीं बना पा रहे, आपको सारा सामान अवेलेबल नहीं हो रहा, तो वी एस सी ए ने भी इसको पाउडर फॉर्म में तैयार किया है और इसे नाम दिया है गट क्योर चूरन। ये आपको ऑनलाइन हर प्लेटफॉर्म पे मिल जाएगा, आप इसे भी मंगा सकते हैं। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपके लिए बहुत विशेष रहा होगा। यदि आपको लगता है कि Constipation की समस्या से भारत को निजात करने के लिए इस वीडियो की थोड़ी सी भी भूमिका हो सकती है, तो इसे आप शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।